और देखिए इस बीच एक बड़ी खबर सामने आ रही है, उसका रुख कर लेते हैं। ghazipur landfill site पर भीषण आग लगी है। कूड़े के पहाड़ में गैस से ये आग और भड़की। पिछले सोलह घंटों से यहां लगातार कूड़े का पहाड़ धधक रहा है। दमकल की कई गाड़ियां इस वक्त आग बुझाने की कोशिश में जुटी हुई है। तो ghazipur landfill site पर इस वक्त जो वातावरण है पूरा धुआं धुआं हो चुका है। पिछले सोलह घंटे से यहां पर आग लगी हुई है। हालांकि दमकल की कई गाड़ियां मौके पर मौजूद है और लगातार आग बुझाने की कोशिश की जा रही है। देखिए तो तस्वीरें भी कुछ सामने आई है किस तरह से धधक रहा है कूड़े का ये पहाड़। ghazipur landfill site जो लगातार दिल्ली की सियासत में एक बड़ा मुद्दा रहा है और आग लगने से यहां पर एक बार फिर से सियासत शुरू हो गई है। लगातार बीजेपी आम आदमी पार्टी पर सवाल उठा रही है। ghazipur landfill site को लेकर कूड़े का ये पहाड़ हमेशा से ही एक बड़ा राजनीतिक मुद्दा, और अब जब यहां पर आग लगी है और पिछले सोलह घंटे सोलह घंटे हो चुके हैं और लगातार इस आग को बुझाने की कोशिश की जा रही है। और देखिए इसी बीच एक और बड़ी खबर सामने आ रही है ghazipur landfill site को लेकर। अब यहां पर सियासत शुरू हो गई है। बीजेपी ने आम आदमी पार्टी पर सवाल उठाए हैं और कहा कि यहां भ्रष्टाचार का खेल खेला जा रहा है। आग लगने के पीछे के कारणों की जांच हो, ये सवाल लगातार अब बीजेपी उठा रही है। पिछले सोलह घंटों से ghazipur landfill site पर आग लगी हुई है और अब देखिए इस आग में किस तरह से सियासत का खेल शुरू हो चुका है। बीजेपी आरोप लगा रही है कि आग लगने के पीछे के कारणों की जांच हो, भ्रष्टाचार का जो खेल चल रहा है उसकी जांच होनी चाहिए।
अधिक लापरवाही है दिल्ली नगर निगम और दिल्ली सरकार की। दिसंबर दो हज़ार तेईस का वादा किया था अरविंद केजरीवाल और उनकी सरकार ने कि निगम की सत्ता हमें दे दीजिए, हम पहाड़ खत्म कर देंगे। और आपको ध्यान होगा, मैं पिछली बार भी आया था तब मैंने कहा था कि नया पहाड़ यहाँ बन रहा है, कूड़ा जितना उठना चाहिए, डिस्पोज होना चाहिए, नहीं हो रहा है। ठेकेदारों की मिलीभगत है, काम बिल्कुल हो नहीं रहा। और जिस तरह की ये लापरवाही हुई है, मैं हैरान हूँ आज सुबह जब मैं पढ़ रहा था कि अधिकारी कह रहे हैं कि अचानक गर्मी बढ़ गई। अभी तो अप्रैल का महीना है, मई जून जुलाई बाकी है। अगर आपकी तैयारी नहीं है तो आप कैसे इसको संभाल पाएंगे? और यहाँ के आसपास जितने लोग रहते हैं उनके लिए नारकीय जीवन कर दिया इन लोगों ने।
हमारी फायर डिपार्टमेंट है, दमकल की सेवाएं हैं, वो भी लगी हुई हैं। जल्दी हालात पे काबू मिल जाएगा। तो हमने कितने बड़े कूड़े का पहाड़ ख़त्म किया, आप देखिए ना। हमने जो मुद्दा बना के चुनाव लड़ा था, हम उस मुद्दे पे काम कर रहे हैं।
बीजेपी तमाम आरोप लगा रही है इस मुद्दे पर।
बीजेपी को छोड़ दीजिए, बीजेपी हिंदुस्तान की एक ऐसी भ्रष्ट पार्टी है जिसने सारे भ्रष्टाचारियों को अपने साथ शामिल कर लिया।
चुनाव मतलब news twenty four.
और इस वक्त की ब्रेकिंग न्यूज आपको बता दें, ghazipur landfill site पर भीषण आग, कूड़े के पहाड़ में गैस से आग भड़की है। पिछले सोलह घंटे से कूड़े का पहाड़ धधक रहा है। दमकल की कई गाड़ियां आग बुझाने में जुटी हुई हैं, लेकिन अभी तक आग पर काबू नहीं पाया गया है। इसकी वजह से आसपास के लोगों को भी खासी परेशानी हो रही है। तो दमकल की कई गाड़ियां आग बुझाने में लगातार जुटी हुई है। लोगों के लिए मुश्किल हो रहा है सांस लेने में, जो भी आसपास यहाँ लोग हैं। कूड़े के पहाड़ में गैस से ये पूरी आग भड़की है। और बड़ी खबर ये आपको बता दें, गनीमत ये रही कि आग पर काबू फिलहाल पा लिया गया है, लेकिन आग इतनी तेज थी कि काफी मशक्कत करनी पड़ी आग पर काबू पाने में। तो तस्वीरें भी आपको दिखा रहे हैं। हालांकि आग किस वजह से लगी इसकी फिलहाल जानकारी नहीं आई है। बताया ये जा रहा है कि आग अचानक लगी थी, गैस की वजह से आग लगी और उसके बाद ये जो आग की लपटें वो बढ़ती चली गई और आसपास पूरे इलाके में धुएं का अंबार फैलने से लोगों को खासी परेशानी हुई सांस लेने में। दमकल की कई गाड़ियां मौके पर पहुंची और कई घंटे लग गए इस आग पर काबू पाने के लिए। जी हां, पिछले सोलह घंटे से लगातार ये आग फैल रही थी। दमकल की तमाम गाड़ियां पहुंची थी। हालांकि इसे लेकर सियासत भी गर्मा चुकी है। भारतीय जनता पार्टी और आम आदमी पार्टी एक दूसरे पर आरोप भी मढ़ रहे हैं। ghazipur landfill site पर यह हादसा हुआ। कूड़े के पहाड़ में गैस से ये पूरी आग भड़की है।